हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल एक्स्प्लोर ओटोगेट आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरी यूटूब का चैनल में मेरा नाम है स्वेल खान तो दोस्तो आज हम सीखेंगे ओटोगेट में ब्रेक कमांड क्या होती है उसकी shortcut क्या होती है और उसको किस तरह से apply किया जाता है object में autocad में drawing बनाते समय तो चलते हैं autocad में start करते है break command को सीखना तो दोस्तो आप देख सकते हैं यहापर मैंने दो object बना रखें जो पहला object है मेरा circle है और जो दूसरा object है वो मेरा rectangle है तो basically जो break command होती हूँ किसी भी particular line या किसी भी object को काटने में help करती है हमारी तो start करते हैं इसको सीखना तो break command को use करने की shortcut जो होती है वो होती है BR आप देख सकते हैं आप जैसे में type के आप BR तो आपको दिखाए देरा है यहाँ पर top में break command लिखी हुई है तो जैसी यहाँ पर हम इसको click करके ok करेंगे तो यह command active ह चुकी है इसकी shortcut होती है BR आप not down कर लिजए या आप directly आप पूरा command बार में break भी लिख सकते हैं तो इसको किस तरह से apply करना है बहुत ध्यान से समझीगा देखेगा यहाँ पर जो circle बना हुआ है मैं इसको click करूँगा click करने बाद जैसे मैं mouse को drag करूँगा इस तरह से आप द कर लिखते हूं BR space बहुत simple command है आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको select किया इस points से और इस तरह से में इसको आगे की तरफ break करूँगा आप देख सकते हैं जो यह line दिखा रही है मेरा particular select है जो यह simple line दिखा रही है यह unselect है तो जैसे मैं यहाँ पर click करूँगा आप दे आपके सीखेंगे तो दोस्तों मुझसे जोड़े रहने के नहीं मुझे follow करने के नहीं subscribe करें मेरी YouTube के चैनल को और इसी तरह से simple simple चोड़ी चोड़ी ट्रिक्स में autogate को सीखें थैंकियो सो मच गाइस बबाई